जय श्री राधे कृष्णा साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। साथियों, आज बात कर रहे हैं श्री राम विवाह पंचमी की। श्री राम विवाह पंचमी कब मनाई जाएगी, 27 नवंबर को या 28 नवंबर को? और इस विवाह पंचमी पर अपने वैवाहिक जीवन को सुखमय बनाने के लिए या विवाह के मार्ग में आ रही बाधाओं को दूर करने के लिए ऐसा हम क्या महा उपाय करें कि हमारे सारे कार्य सिद्ध हो जाएं। आज की वीडियो में ऐसी ही जानकारी लेकर मैं आपके बीच में, चलिए झटपट वीडियो प्रारंभ कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। आज हम बात कर रहे हैं विवाह पंचमी। मार्गशीर्ष के शुक्ल पक्ष की पंचमी को सदैव ही श्री राम और माता जानकी के स्वयंवर की वर्षगांठ के रूप में मनाया जाता है। अगर बोलूं तो वर्षगांठ के रूप में मनाया जाता है। पूरी दुनिया में इस तिथि को बहुत अच्छे से मनाया जाता है। कई कितने ही स्थानों पर भगवान राम और माता जानकी का विवाह भी संपन्न कराया जाता है मंदिरों में। कुछ लोग स्वयं भी करवाते हैं इस कार्य को, जैसे हम तुलसी विवाह कराते हैं उसी प्रकार राम और सीता जी का विवाह भी करवाते हैं बहुत सारे लोग। तो इसमें अपने घर में भी पूजा पाठ करने का विधान है, जो कि पूजा विधि में सरल पूजा विधि आपको अभी और शुभ मुहूर्त भी आपको बता दूंगी। तो इस वाली कहा जाता है कि श्री राम विवाह पंचमी के दिन जो हम भगवान की जी की वर्षगांठ मनाते हैं, और इस दिन रामचरितमानस का भी इसी दिन के लिए बताया जाता है कि इसी दिन रामचरितमानस का भी लेखन हुआ था। तो आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो ये 27 तारीख को जो पंचमी तिथि है, शुक्ल पक्ष की जो पंचमी 27 तारीख को शाम को चार बजकर पच्चीस मिनट से प्रारंभ हो रही है और 28 तारीख को दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट तक रहने वाली है। तो मान्यता यह है कि उदया तिथि मानी जाती है, तो सूर्योदय की तिथि को माने तो 28 नवंबर को ही उत्तम रहेगा इसको मनाना। अब 28 नवंबर को जो अभिजीत मुहूर्त है या स्वार्थ सिद्ध मुहूर्त है वो प्रातः दस बजकर उनतीस मिनट से प्रारंभ हो रहा है, जो कि एक बजकर चालीस मिनट तक रहने वाला है। तो इसी दौरान आप पूजा करें तो अति उत्तम रहेगा। और अगर आप इस दौरान पूजा नहीं कर रहे, किसी वजह से आपको लग रहा है कि कोई हमारे साथ प्रॉब्लम होगी, तो 27 तारीख को शाम को पाँच बजकर उनतीस मिनट से लेकर सात बजकर चालीस मिनट तक भी आप पूजा कर सकते हैं। पूजा के लिए आपको करना यह है कि आप अगर अलग से चौकी बिछाएंगे तो उस पर लाल कपड़ा पहना बिछाएंगे, भगवान राम और माता सीता की तस्वीर उसके ऊपर या मूर्ति या प्रतिमा जो भी या कैलेंडर आपके पास है उसे रखेंगे। भगवान जी के समक्ष पीला वस्त्र और माता सीता को लाल वस्त्र अर्पित किया जाता है। यदि आपके पास कोई मूर्ति प्रतिमा ऐसी नहीं है जिसमें कि आप वस्त्र अर्पित करें तो पीले रंग का कलावा और लाल रंग का कलावा वस्त्र स्वरूप भगवान को भेंट कर दिया जाता है। पुष्प और नैवेद्य धूप दीप से उनकी पूजा की जाती है। अब बात यह है कि हमें ऐसा क्या करना चाहिए कि हमारा वैवाहिक जीवन सुखमय हो और हमारे अगर विवाह के मार्ग में किसी के बच्चों के बहुत लंबे समय से बाधा आ रही है तो वो भी दूर हो जाए।
कहा जाता है कि इस दिन विवाह तो नहीं होते, लेकिन विवाह की कामना जो करते हैं उनके विवाह जरूर पक्के हो जाते हैं। तो आपको करना क्या है, भोग के लिए तो बता दूं, दूध में केसर मिलाकर थोड़ा सा उसका भोग एक तुलसी पत्र डालकर आपको लगाना चाहिए। उसके पश्चात आप रामचरितमानस का अगर पाठ करें तो घर में सुख समृद्धि का वास होता है। नहीं तो बाल कांड में दिए गए विवाह कांड को आप पढ़ें तो उससे भी बहुत उत्तम रहता है। उसके अलावा ये भी ना कर पाए तो ओम रामचंद्राय नमः, ओम रामचंद्राय नमः मंत्र की एक माला का तुलसी की माला से अगर इस मंत्र का जाप किया जाता है तो भगवान श्री राम की असीम कृपा आपके ऊपर बरसती है। अब आपको करना क्या है, यदि आपको ऐसा लगता है कि विवाह के मार्ग में बहुत बाधा आ रही है या वैवाहिक जीवन में बहुत बाधा है, तो भगवान राम और माता सीता का कहते हैं गठबंधन करना चाहिए। परंतु गठबंधन अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो एक कलावा ले लीजिएगा, उसमें सात गांठें लगाकर वो माता सीता और भगवान श्री राम के चरणों में अर्पित करिएगा, ये प्रार्थना करते हुए कि हमारा वैवाहिक जीवन बहुत सुखमय हो जाए या हमारे विवाह के मार्ग में जो भी बाधाएं हो रही हैं हमारा गठबंधन हो जाए, यानी कि हमारा विवाह तय हो जाए। ऐसी मनोकामना करते हुए वो एक कलावा सात गांठ का भगवान को अर्पित कर देना चाहिए दोनों को। उसके पश्चात पूजा के पश्चात वो कलावा उठा के आप अपने वस्त्रों में या अपनी किसी अलमारी में संभाल कर रख सकते हैं। इसी के साथ साथ श्रृंगार की सामग्री भी जरूर अर्पित करनी चाहिए माता सीता को। और श्रृंगार की सामग्री अर्पित करने के पश्चात, पूजा पूर्ण होने के पश्चात आपको वो सामग्री किसी जरूरतमंद सुहागन महिला को दान कर देनी चाहिए। सिर्फ एक सिंदूर आपको अपने पास रख लेना है। आप कुंवारी हैं तो भी आप उस सिंदूर को अपने पास संभाल कर रख लीजिए, बाकी सुहाग की जितनी भी सामग्री है वो किसी जरूरतमंद सुहागन महिला को दान कर दीजिए। कहा जाता है इस विवाह पंचमी पर इस, इस प्रकार से किए गए कार्य आपके विवाह के मार्ग में आने वाली सारी अड़चने दूर करते हैं। यदि विवाह तय हो होकर भी टूट रहा हो तो भी वो कार्य ठीक हो जाता है, यानी कि वो वाला जो परेशानी है, वो जो कष्ट है या वो जो मार्ग में बाधा किसी भी दोष के कारण आ रही है वो दूर हो जाती है और वैवाहिक जीवन में अत्यंत प्रेम बरसता है। अगर आप दूध के अंदर केसर मिला के उसका भोग लगाते हैं, भोग लगाने के पश्चात आप ग्रहण कर सकते हैं। पूजन सामग्री मैंने आसान आपको बताई दी है और जो श्रृंगार सामग्री है वो बताई दी किसी तरह से आपको किनको देनी है और क्या आपको अपने पास रखना है। और जो सात गांठ का कलावा गठबंधन स्वरूप आपने भगवान श्री राम और माता जानकी को अर्पित किया है, ये भाव रखते हुए कि मेरा भी गठबंधन हो जाए, उसको आप संभाल के रख लेंगे। तो इस विवाह पंचमी की सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। और ये विवाह पंचमी का शुभ मुहूर्त और शुभ तिथि आपको बता दी। आशा करती हूँ ये वीडियो आपके लिए निश्चित बहुत उपयोगी साबित होगी। तो आज के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, मिलती हूँ एक और जबरदस्त वीडियो के साथ। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने अपनों का ख्याल कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जितना चाहे उतना शेयर कीजिए। कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिखना बिल्कुल मत भूलिए। ईश्वर आपकी मदद।